एग्जाम्पल एक को सोल्व करते हैं। एग्जाम्पल एक के अंदर देखो यहाँ पे दिया हुआ पी एक्स स्क्वायर और यहाँ पर पी, तो मैं इसको अंदर गुणा कर लेता हूँ और गुणा करके मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ। तो अब ये जो इक्वेशन आई है यहाँ से मैं y प्राप्त करता हूँ, y को एक तरफ कर लेता हूँ और बाकी पूरे फंक्शन को हम दूसरी तरफ लेंगे, तो ये फंक्शन बनेगा इस तरह से। अब यहाँ पे देखो p कॉमन लूँगा मैं तो p प्लस वन यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा और मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ। अब यहाँ पे देखो y equal to p x minus और ये p का एक फलन बन गया। ये क्लोरेट रूप का होता है क्योंकि देखो क्लोरेट होता है y equal to p x plus function of c, ये फंक्शन ऑफ p इस तरह का होता है। तो y equal to p x, तो यहाँ पे भी y equal to p x है और यहाँ पे होना चाहिए था एक फंक्शन p का, p का एक फलन होना चाहिए था इसकी तरह से। तो यहाँ पे देखो p का एक फलन है ये, इसका मतलब ये है कि ये क्लोरेट रूप का है। अब हम इसका हल करेंगे यहाँ तो हम p के स्थान पे c लिख देंगे क्योंकि क्लोरेट के अंदर यही होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ये y equal to x c minus a c x square upon c plus one. जहाँ जहाँ p है वहाँ वहाँ हम c लिख देंगे, वो इसका आंसर हो जाएगा। तो ये हो गया एग्जाम्पल नंबर एक का आंसर। अब आप सोच रहे होंगे यहाँ पे तो देखो y p का पद बन रहा है एक, क्योंकि ये अंदर गुणा होगा तो ये बन जाएगा y p का पद। तो आपके दिमाग में आ रहा होगा कि जब y p का पद बनता है तो हम y स्क्वायर को v मान लेते हैं। मैंने ऐसा बताया भी था आपको, लेकिन मैंने कहा था कि ऐसा हमेशा नहीं होता है। अब हम हमेशा इस तरह से नहीं मान सकते। जो सब्स्टिट्यूशन करने का जो तरीका होता है उसके लिए कोई डायरेक्ट आइडिया नहीं है, हमें कई सारे क्वेश्चन सोल्व करना पड़ता है तब जाके हमें आइडिया लगता है कि हमें किस तरह से सब्स्टिट्यूट करना चाहिए ताकि हमारा आंसर आ जाए। तो यहाँ पे ऐसा कोई मेथड नहीं है जिससे आपको डायरेक्ट पता चल जाए कि आपको किस चीज़ को क्या मानना है ताकि आप क्लोरेट में बदल दे। तो इसके लिए तो आपको अभ्यास करना पड़ेगा, जितना ज़्यादा अभ्यास करोगे उतना ही ज़्यादा जल्दी से आपको समझ में आएगा कि आपको किस चीज़ को सब्स्टिट्यूट करना चाहिए, आपको प्रतिस्थापन कौन से यूज में लेना चाहिए।